Hello everyone, hope you are keeping well. This is Vishal Masih and welcome back to my channel Economics Heights. और आज हम पढ़ने वाले हैं chapter number 22 index number, which is very very important for the numerical part. ठीक है, आपका न्यूमेरिकल पर्सपेक्टिव से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका जो थ्योरेटिकल पार्ट है आपको इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। ठीक है, आपको जो ज़्यादा फोकस करना है न्यूमेरिकल पार्ट पे, और मैं न्यूमेरिकल पार्ट पे ही ज़्यादा फोकस करने वाला हूँ। उससे पहले आपको मैं एक चीज़ बता दूँ कि आपने एक वर्ड बहुत सुना होगा, इन्फ्लेशन। ठीक है, इन्फ्लेशन आपकी दो तरह की होती है, एक होता है CPI और एक होता है WPI। CPI का मतलब होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और आपका ये होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स। ठीक है, ये दो तरह से इन्फ्लेशन जो है आपकी निकाली जाती है हमारी कंट्री में। ठीक है, एक होता है WPI wholesale price index, जो आपका प्रोड्यूसर्स का प्राइस रिफ्लेक्ट करता है, और ये आपका कंज्यूमर्स का प्राइस रिफ्लेक्ट करता है या इन्फ्लेशन रिफ्लेक्ट करता है। तो ये आपका इसी के अंडर निकाला जाता है। ठीक है, अब आपको इसकी इंपॉर्टेंस समझ में आ गई होगी कि कितना इंपॉर्टेंट है हमारे इकॉनमी के लिए, for the different different economies to study this. Okay, और आपको भी ये चीज़, ये चैप्टर समझ में आना चाहिए। और इतना चैप्टर इतना ईजी है, बहुत ईजी चैप्टर, आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए सबसे पहले मैं आपको index number बता दूं कि what is index number. देखिए, index number होता क्या है कि जब आप कोई भी एक चीज़, मान लीजिए वो प्राइस है, क्वांटिटी है, आउटपुट है, एक्सपोर्ट्स है, इंपोर्ट है, सेल्स है, कुछ भी चीज़, ठीक है, जब आप कंपेयर करते हैं पीरियड ऑफ टाइम से, मतलब पीरियड ऑफ टाइम मतलब एक साल ले लीजिए बेस ईयर, और उसको करंट ईयर के साथ आप क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। मान लीजिए बेस ईयर है 2005, ठीक है, और करंट ईयर है हमारा क्या है 2015 मान लेते हैं। ठीक है, तो इसमें जो कितना परसेंट चेंज आया आपका जो कितने परसेंट चेंज आया आपके प्राइस में, कितना परसेंट चेंज आया क्वांटिटी में, आउटपुट में, एक्सपोर्ट में, तो वो हमें बताता है index number. बेसिकली ये क्या होता है, एक तरह का रिलेटिव मेजर है आपका बेस ईयर का। देखिए यहाँ पे लिखा है बेस ईयर का और आपके करंट ईयर का। तो इनके डाटा से हमें इसका एक डाटा दिया होगा, प्राइस का, क्वांटिटी का, जो भी डाटा हमें निकालना होगा, ऐसा ही इसका भी एक प्राइस दिया होगा, क्वांटिटी दी होगी, है ना। तो इनके डाटा से हम क्या करेंगे, हम एक इंडेक्स फाइंड करेंगे जो कि हमें बताएगा कि क्या इसका डायरेक्शन है या क्या इसका रिलेटिव मेजर है दोनों का। ठीक है, I hope now I am very very clear. तो basically index number is a study of the relative measures between the two period of time. ठीक है, जिसको डिवाइड किया जाता है एक बेस ईयर में, ठीक है, और एक करंट ईयर में। ठीक है, बेस ईयर हमारा मान लीजिए जो भी मानता है 2005 4 जो भी हम मान सकते हैं, और करंट ईयर जो भी हमारा चल रहा होगा। तो जब भी इन दोनों का रिलेटिव मेजर निकालेंगे वो किसके अंडर आएगा, हमारा index number के अंडर आएगा। चलिए आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। देख लीजिए, फॉर एग्जाम्पल यहाँ लिखा है कि when we say the price of the consumer goods are 20% higher than the Higher in the 2015 as compare to the year 2005। तो मैंने जब बोला कि मान लो कि प्राइस है कि 20% ज़्यादा हो गया है 2005 से 2015 तक, मतलब कहने का मतलब है कि किसी गुड का मान लीजिए 100 रुपीज़ अगर प्राइस है तो वो आपका 2015 में कितना हो गया, 120 रुपये, है ना। तो ये हमारा क्या है, ये जो 20% आपने कैसे निकाला, ये आप निकालेंगे इंडेक्स से, ठीक है, index number के हेल्प से आप निकालेंगे। Fine, I hope I am very very clear with it. चलिए अब यहाँ 2 मार्क्स के आप डेफिनेशन आप कर सकते हैं, बहुत ईजी है। Index number are the tools for measuring the change in the magnitude of the variable और a group of related variables over the time with respect to the chosen base year. तो बेस ईयर आप जो भी जिस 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 ईयर से आप निकालना चाहते हैं, जिस ईयर के रिस्पेक्ट से आप निकालना चाहते हैं, जो भी आपका करंट ईयर चल रहा होगा तो उसके वो होता है हमारा बेस ईयर। तो हमारा जो index number है वो एक मैग्नीट्यूड है जो हमें बताता है, मेजरमेंट बताता है बेसिकली 2 पीरियड ऑफ टाइम, एक होता है हमारा बेस ईयर और एक होता है करंट ईयर, ठीक है। I hope now I am very very clear. चलिए तो इसको यहाँ पे और भी डेफिनेशंस कर सकते हैं, आपकी क्रॉक्सटन और कॉर्डन की भी डेफिनेशन दे रखी है इंडेक्स नंबर्स की, तो आप ये भी याद कर सकते हैं। Either you can write this also, that's no problem, ठीक है, ओके। तो अब आ जाते हैं next topic, that is a type of index number. इसको भी हम फटाफट करेंगे क्योंकि ये इतना थ्योरेटिकल पार्ट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो सबसे पहला आपका जो इंडेक्स होता है, index number के टाइप होता है जो है आपका सबसे पहला है प्राइस इंडेक्स, ठीक है। We are studying the types of index number, तो उसका सबसे पहला है प्राइस इंडेक्स। प्राइस इंडेक्स के भी अंडर 2 चीज़ें आती हैं, that is CPI और आपका WPI। मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। बेसिकली CPI क्या होता है आपका, एक तरह का इन्फ्लेशन रेट होती है जो कंज्यूमर्स के हिसाब से निकाली जाती है, और ये होलसेल प्राइस इंडेक्स बेसिकली इसको ध्यान में रखा जाता है प्रोड्यूसर्स को, और इसमें होलसेल प्राइस लिया जाता है। इसमें जो प्राइस लिया जाता है वो कंज्यूमर जो गुड्स जिस प्राइस पे कंज्यूमर्स को गुड्स मिल रहे हैं उस प्राइस का एक इंडेक्स निकाला जाता है और CPI निकाला जाता है बेसिकली। जो और दूसरा जो आपका WPI है, होलसेल प्राइस इंडेक्स है, ये आपका प्रोड्यूसर्स के प्राइस को रिफ्लेक्ट करता है क्योंकि इसमें जो है होलसेल प्राइस को आपका इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। तो यह देख सकते हैं, इसकी डेफिनेशन याद रख सकते हैं, डेफिनेशन आ सकती है 2 मार्क्स में, ठीक है, कि आपका जो CPI क्या होता है। CPI measures a change in the price level of the specified basket of consumer good. देखिए बास्केट ऑफ कंज्यूमर गुड्स का मतलब है कि जो गवर्नमेंट होती है ना, सारे गुड्स को अज्यूम नहीं करती जो कंज्यूमर कंज्यूम करता है। बेसिकली कुछ गुड्स जो मोस्ट ऑफ the people हमारे कंट्री में कंज्यूम करते हैं उनको उनका ही जो प्राइस है उसका ही इंडेक्स निकालती है, और वो क्या होता है, हमारा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होता है बेसिकली 2 ईयर्स का, over the 2 period of time, that is base year and the current year, ठीक है, ओके। चलिए अब इसमें आप पूछेंगे सर ये बास्केट ऑफ गुड्स क्या होता है। देखिए बास्केट ऑफ गुड्स है, हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना 8 ग्रुप्स कर रखे हैं, 8 ग्रुप्स कर रखे हैं अंडर the CPI। या आप कह सकते हो एक तरह के There are different types of goods and services जो गवर्नमेंट बेसिकली गुड्स जो गवर्नमेंट क्या करती है उसको इंक्लूड करती है या उसके रिस्पेक्ट से हमारा सीपीआई निकालती है। जैसे हमारा फ्यूल हो गया, जैसे हमारे सब्जियों के रेट हो गए, फलों के रेट हो गए, जो आम लोग हर कोई इंसान जो है कंज्यूम करता है उसके प्राइस के हिसाब से उसके इंडेक्स निकालती है और उसका क्या फाइंड करती है, सीपीआई फाइंड करती है। ठीक है, दूसरा है हमारा होलसेल प्राइस इंडेक्स। ये होता है हमारा it represent the basket of goods and services traded in the wholesale market. तो बेसिकली ये क्या है, प्रोड्यूसर्स प्राइस है। ठीक है, प्रोड्यूसर्स इंडेक्स है बेसिकली, क्योंकि ये क्या करता है हमारा जो एक तो जो गुड्स है वो क्या करता है, गुड्स के प्राइस और सर्विसेज के प्राइसेस जो है होलसेल पे बताता है, है ना। तो जो कि हमारा जो वो होलसेल प्राइस है वो प्रोड्यूसर्स को ज़्यादा कंसर्न करता है, वेयरएस जो हमारा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो किसको कंसर्न करता है, कंज्यूमर्स को। ठीक है, अब आपको दोनों में डिफरेंस क्लियर समझ में आ रहा होगा। दूसरा हमारा क्वांटिटी index number. तो index number तो पहला हो गया प्राइस इंडेक्स जिसके अंडर पे आपके सीपीआई और डब्ल्यूपीआई है। दूसरा आपका है quantity index number. Quantity index number क्या होता है कि जब आप क्वांटिटी के हिसाब से इंडेक्स निकालते हो, ठीक है, भले वो प्रोडक्शन हो भले वो कंजप्शन हो, कि मतलब 2005 में हमने कितना, 2005 से लेके 2015 में हमने कितने क्वांटिटी से प्रोडक्शन बढ़ाया, हमने कितने क्वांटिटी से कंजप्शन बढ़ाया, तो वो हमारा होता है क्वांटिटी index number. बेसिकली इसमें हम क्या करते हैं, बेस ईयर और करंट ईयर इसमें भी इंक्लूड करते हैं, ठीक है, और हम क्या फाइंड करते हैं, क्वांटिटी फाइंड करते हैं कि कितने क्वांटिटी से इंक्रीज आया, कितने क्वांटिटी से बढ़ा या कितने क्वांटिटी से कम हुआ, what ever may be. ठीक है, बेसिकली इसमें हम क्वांटिटी को इंक्लूड करते हैं। समझ में आ रहा होगा मेरी बात अच्छे से आपको, ठीक है। जैसे कि आपका इसमें आ गया इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन आ गया, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन आ गया, एक्सपोर्ट आ गया, इंपोर्ट आ गया, वो सब आपका किसके अंडर आता है, क्वांटिटी इंडेक्स में आता है। वेरस आपका इन दोनों में आपका जो सीपीआई और डब्ल्यूपीआई है उसमें क्या आता है, प्राइस आता है। ठीक है, इसमें प्राइस आता है और इसमें क्या आता है, आपके क्वांटिटी ऑफ आउटपुट आता है, कितना आउटपुट आपने प्रोड्यूस किया। ठीक है, अब आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। ठीक है, उसके बाद है आपका value of index number. Value of index number क्या होता है कि इसमें क्या चीज़ें आती हैं, आपकी सेल, रिटेल सेल, प्रॉफिट, ये सब चीज़ें जब आप कंपेयर करते हो बेस ईयर के हिसाब से, ठीक है, जो भी करंट ईयर आपका चल रहा हो जब उसको बेस ईयर के हिसाब से आप कंपेयर करते हो, ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, वैल्यू इंडेक्स है। Though it is not important much, इसमें लिखा भी है कि however value index numbers are not very popular in use. ठीक है, चलिए अब आपको देखो कुछ फीचर्स यहाँ आप कह सकते हो साइलेंट फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ index number. सबसे पहला करता है रिलेटिव चेंजेस मेजर करता है, मैंने ऑलरेडी बता दिया, क्योंकि हम जब टू टाइम ऑफ पीरियड या फ्रेम पढ़ते हैं, टू टाइम फ्रेम्स को, तो उसका रिलेटिव मेजर हमें बताता है, रिलेटिव चेंज बताता है कि 2005 अगर बेस ईयर है तो अगर हम मान लीजिए 2010 हम करंट ईयर ले रहे हैं तो 5 साल में कितना बदला है, है ना, 5 साल में जो उसकी सिचुएशन है कितनी चेंज हुई है, तो वो हमें चीज़ें क्लियर करता है। यहाँ पे साफ साफ लिखा भी है कि हम जब कंपेयर कर रहे हैं मान लीजिए डाटा को, तो जो हमें बेस ईयर है वो हम कितना 100 के बराबर मान लेते हैं, और ठीक है, और उसको फिर कंपेयर करते हैं अपने जो करंट प्राइसेस है। मान लीजिए मैंने ऑलरेडी समझा दिया कि इसमें 100 का क्या मतलब हुआ। देखो 100 का मतलब है कि मान लीजिए आपका ये जो बेस ईयर है, है ना। बेस ईयर को हम क्या मान लेंगे, 100 मान लेंगे, और करंट ईयर में जितना भी 100 से ऊपर आएगा या 100 से नीचे आएगा, मान लीजिए 100 से ऊपर आया 150, है ना, तो कितने परसेंट बढ़ा, 50% बढ़ गया, है ना। मान लीजिए कि अगर करंट ईयर में अगर सिर्फ 50 ही होता तो 50% से फिर कम हो जाता, है ना। तो हम क्या करते हैं, बेस ईयर को 100 के इक्वल रख लेते हैं, ठीक है। लेकिन आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि इसमें क्या करता है, हम रिलेटिव चेंजेस मेजर करते हैं टू टाइम फ्रेम्स में, भले वो इंक्रीज भी हो सकता है, वो डिक्रीज भी हो सकता है, ठीक है। फिर है क्वांटिटेटिव एक्सप्रेशन, हमें क्वांटिटेटिव एक्सप्रेशन बता देता है, हमें ये परसेंटेज में बता देता है कि 10% से इंक्रीज हुआ है या 15% से इंक्रीज हुआ है या 15% से फॉल हुआ है। बेसिकली हमें क्या बताता है, ये इंक्रीज और डिक्रीज बता देता है क्वांटिटी में, ठीक है। और हमें प्रिसाइज बता देता है, प्रिसाइज एक नंबर बता देता है जिससे हमें ईजिली समझ सकते हैं कि क्या डिफरेंस है हमारी करंट ईयर में और हमारे बेस ईयर में, ठीक है, कि क्या प्राइसेस फॉल हो रहे हैं या क्वांटिटी फॉल हो रही है या राइस हो रही है, what ever may be, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा that is a measure of changes over the period of time. मैंने ऑलरेडी बता दिया कि ये क्या करता है, टाइम, अब एक दो टाइम फ्रेम को जब इंक्लूड करेगा तो ये सब चीज़ें बता देगा कि कितना चेंजेस आ रहा है आपके प्राइसेस में, रॉ मटेरियल्स में, कंज्यूमर प्राइस में, प्रोडक्शन में, इंडस्ट्रियल में, वो सब चीज़ें इसमें आपका बता देगा, ठीक है, चेंजेस बता देगा। नेक्स्ट है हमारा स्पेशलाइज्ड एवरेज। देखिए स्पेशलाइज्ड एवरेज में इसमें पॉइंट में क्या बताया गया है कि जो मीन मीडियन मोड है ना, इसकी एक प्रॉब्लम थी। इसकी प्रॉब्लम ये थी कि ये जो डाटा है वो उसका जो यूनिट्स होते थे वो सेम होने चाहिए थे, मतलब आइदर आप लीटर से तो लीटर्स ही होगा, मीटर से तो मीटर्स में निकालेंगे। लेकिन हमारा ये जो index number है, index number आप एक साथ कई यूनिट्स का निकाल सकते हैं, मतलब लीटर, सेंटीमीटर, मैं आगे बताऊँगा आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। जब हम CPI consumer price index निकालेंगे तब आपको ये पॉइंट अच्छे से समझ में आ जाएगा, तब आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली इसमें आप पॉइंट में क्या याद रखना है कि जो मीन मीडियन मोड था उसकी कमी थी, वो एक ही यूनिट से के साथ डील करता था, है ना, उसको एक ही यूनिट के साथ, मतलब लीटर है तो लीटर का ही निकाल सकते हैं, उसमें सेंटीमीटर या मीटर की चीज़ें नहीं आएंगी। लेकिन इसमें क्या है आपका बेसिकली इसमें आपका एक साथ आप कई यूनिट्स का डाटा जो है आप निकाल सकते हैं ईजिली, या आप इंडेक्स निकाल सकते हैं एक साथ कई यूनिट्स का, ठीक है। उसके बाद देखिए मैं अब ज़्यादा इसको नहीं पढ़ूंगा deep, because I think 4 points enough है, आप 4 पॉइंट्स आपको याद रखें, that is more than enough. Then है use of purpose of index number, इसका यूज़ क्या है, तो इसके भी 2 से 3 पॉइंट्स आप याद रख लीजिए, that is more than enough. सबसे पहले बैरोमीटर ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है, क्योंकि इसमें हम क्या पढ़ते हैं, हम होलसेल पढ़ते हैं, होलसेल प्राइस पढ़ते हैं, हम कंज्यूमर प्राइस पढ़ते हैं, हम एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पढ़ते हैं, एक्सपोर्ट पढ़ते हैं, इंपोर्ट पढ़ते हैं, उन सब का इंडेक्स पढ़ते हैं, है ना, बैंक डिपॉजिट्स, हम मतलब बेसिकली हम क्या करते हैं, जितने भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उसको बेसिकली कंपेयर करते हैं बेस ईयर और करंट ईयर के साथ, तो हमें क्या मिलता है, एक तरह का बैरोमीटर पता लग जाता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का, ठीक है। तो index number क्या है, एक तरह का बैरोमीटर है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का, जो कि हमें ईजिली हम क्या स्टडी कर सकते हैं, इससे वेरिएशन स्टडी कर सकते हैं कि कितनी वेरिएशन जो कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में हमारी आई है within the 2 time frames, ठीक है। उसके बाद है Measurement of the purchasing power of the money. इसका मतलब क्या होता है, देखिए ये हमें क्या बता देता है कि जो मनी की परचेसिंग पावर कितनी है। फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ कि 2005 है, मान लीजिए बेस ईयर है, ठीक है, आपके पास अगर 100 रुपीज़ हैं तो आप क्या कर सकते हैं, 200 चीज़ें खरीद सकते हैं, 200 मान लीजिए कोई यूनिट्स खरीद सकते हैं। लेकिन 2015 में आप 100 रुपीज़ में सिर्फ क्या है 10 यूनिट्स खरीद सकते हैं। तो आपने यहाँ पे देखा कि क्या हुआ, जो 100 रुपीज़ पैसे तो सेम है लेकिन जो परचेसिंग पावर है वो कम हो गई है। अब ये भी हो सकता है कि परचेसिंग पावर जो है वो बढ़ जाए, ठीक है, तो ये भी हो सकता है, बट इन this case आपने ये देख रहे हो कि जो परचेसिंग पावर है वो क्या हो जा रही है, कम हो जा रही है। तो हमें ये क्या चीज़ बता रहा है कि ये मेजर करता है हमारी परचेसिंग पावर, ठीक है, कि हम कितना परचेस कर पा रहे हैं अपनी इनकम से और कितना नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। Then है useful for economic planner. Obviously बात है, जितना भी इकोनॉमिक जो प्लानिंग करती है अथॉरिटीज़ होगी, नीति आयोग होगी, वो क्या करती है, हमें डाटा, हमें जब इससे एक डाटा निकल के आता है तो उससे क्या होता है, हमें इकोनॉमिक प्लानिंग करने में ईजी होता है। मान लीजिए जब हमारी इन्फ्लेशन निकल के आई, जब आपको पता लग जाएगा कि इन्फ्लेशन जो है इंक्रीज होती जा रही है, है ना, तो उसके अकॉर्डिंग ही क्या करेंगे आप, इकोनॉमिक प्लानिंग करेंगे अपनी, ठीक है। उसी हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट पॉलिसी होगी, उसी हिसाब से इनकम जनरेट करेंगे, उसी हिसाब से एम्प्लॉयमेंट होगा, उसी हिसाब से प्राइस लेवल सेट करेंगे, उसी हिसाब से टैक्सेस करेंगे, उसी हिसाब से कंजप्शन का आप क्या करेंगे, जो है आपका जो है जो भी स्टैंडर्ड है वो सेट करेंगे आप इकोनॉमी में, ठीक है। Then है useful for the entrepreneurs. Entrepreneurs के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि उन्हें है क्या पता लग रहा है, उन्हें जो है बिजनेस एक्टिविटीज़ अपने ईजी कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें क्या क्या फोरकास्ट कर सकते हैं वो, ठीक है, क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक है, कैसी इन्वेस्टमेंट करनी है, कैसी नहीं करनी है, तो ये सब चीज़ों से उन्हें भी पता लगता रहता है कि कैसा उनको जो है बिजनेस इन्वायरमेंट है उनका, ठीक है। तो मैं ऑलरेडी कह रहा हूँ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है सब चीज़ें, मैं फटाफट आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही फिर ये useful for the income and the wage policy है कि कैसी वेज पॉलिसी होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए कि आपका जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, है ना, आपका जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है या रेट ऑफ इन्फ्लेशन है वो बढ़ती जा रही है, है ना, तो आप क्या करेगी गवर्नमेंट, क्या करेगी, वेजेस पॉलिसीज लाएगी, वेजेस को बढ़ानी पड़ेगी आपको, है ना, वेजेस को इंक्रीजेस करना पड़ेगा। तभी तो आपने देखा होगा जो डीए हमारी सैलरी मिलती है ना, जब आप पैसा कमाना शुरू करेंगे तो जो आपको डीए मिलेगा, डियरेंस अलाउंस, ठीक है, वो हमारा किसके सेट होता है, according to CPI, according to CPI set होता है, और वो जगह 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 में वेरी करता है। बैंगलोर में आपको डीए अलग मिलेगा, है ना, कोई गाँव अगर साइड में आपकी जॉब लगी है सरकारी तो आपको अलग डीए मिलेगा, है ना, तो it is all according to the CPI, ठीक है। I hope I am very very clear. Next है useful for the trade policy. हमारी ट्रेड पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, हमारी एक्सपोर्ट पॉलिसी, इंपोर्ट पॉलिसी, वो भी डिटरमाइन करता है, हेल्प करता है हमारा जो index number होता है। चलिए अब मैं ज़्यादा इस पर डिस्कस नहीं करूँगा, I think that's more than enough. और इसके कुछ लिमिटेशंस हैं, एक दो आप पढ़ लीजिएगा कि एक तो एक अप्रॉक्सीमेट इंडिकेटर होता है और इसका लिमिटेड यूज़ होता है, ठीक है, okay, and can be easily manipulated. अगर आपका डाटा गलत है तो ऑब्वियसली बात है सब कुछ गलत हो सकता है, ठीक है, there can be a manipulation, fine. तो एक दो पॉइंट आपके ध्यान में रख लीजिएगा। अब सबसे पहले अब आ जाइए सबसे जो इम्पोर्टेंट है, that is a यहाँ पे ये सबसे इंपॉर्टेंट है इसका, ठीक है, methods of constructing the index number. Okay, methods for constructing the index number. तो आपको बेसिकली इसमें दो टाइप्स पढ़ने हैं, एक तो सिंपल और अनवेटेड और the weighted. और सिंपल और अनवेटेड में फिर अनदर टू टाइप्स हैं आपके, और वेटेड में अनदर टू टाइप्स है। फिर इसका एक और टाइप है जो कि लेस्पेयर, पाशे और फिशर। अब मैं आपको बहुत ईजिली समझाता हूँ, सबसे इम्पॉर्टेंट आपका ये तीनों ही है, ये तीनों से आपका पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा। आप ये मैं समझाऊंगा सारे टॉपिक्स, लेकिन ये तीनों टॉपिक्स आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसके बाहर आपका क्वेश्चन डेफिनेटली नहीं जाएगा, ठीक है। मुझे जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, बाकी मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कुछ चीज़ छोड़िए, ठीक है। मैं आपको ये जरूर कहूँगा कि इनको अच्छे से पढ़ लीजिए, आपका क्वेश्चन इसी में से निकल जाएगा। फाइन, चलिए आपको सबसे पहले ये चीज़ पढ़ते हैं, सिंपल एग्रीगेटेड मेथड। देखिए सिंपल एग्रीगेटेड मेथड क्या होता है, मैं सीधा आपको एक क्वेश्चन से समझाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले इसका एक फॉर्मूला याद रखिएगा, that is P01 upon summation P1 upon summation P0 into 100। देखिए यहाँ P01, यहाँ पे P01 क्यों लिखा है इन्होंने, देखिए P01 क्यों लिखा है यहाँ पे, P01 मतलब देखिए 0 मतलब बेस ईयर, 1 मतलब करंट ईयर। तो प्राइस आपको बताना है, आपने बेसिकली ये प्राइस इंडेक्स निकाल रहे हैं बेस ईयर से कंपेयर करते हुए, आपका करंट ईयर 1 आपका करंट ईयर शो कर रहा है, 0 आपका बेस ईयर शो कर रहा है, ठीक है। अब आपका देखिए फॉर्मूला क्या है, ये फॉर्मूला है समेशन P1। Summation का मतलब क्या होता है, जब आप P1 आगे ऐड कर देंगे समेशन के, मतलब जितने भी करंट ईयर के प्राइस आपको दिए होंगे क्वेश्चन में सबको आपको ऐड करना है। मान लीजिए जितने भी प्राइस है, जितने भी कॉमोडिटीज़ के प्राइस, कॉमोडिटी ए का, कॉमोडिटी 2 बी का, कॉमोडिटी 3 का, जितने भी कॉमोडिटीज़ आपके दे रखेंगे उसका करंट ईयर का प्राइस को ऐड करना है, और समेशन P0 और उसी कॉमोडिटीज़ के आपको बेस ईयर के प्राइसेस को ऐड करना है। P0 0 मतलब बेस ईयर, 1 मतलब करंट ईयर, और इंटू 100 आपको पता ही है आप क्या करते हैं, रिलेटिव मेजर निकालते हैं इससे या परसेंटेज निकालते हैं, ठीक है। चलिए अब आपको एक क्वेश्चन से समझाता हूँ। देखिए question commodities A, commodity B, commodity C, commodity D, commodity D, E commodity E दे रखी है, A B C D E, okay, पांच तरह की कमोडिटीज दे रखी है आपका 2005 2015। अब साफ साफ पता है आपका ये बेस ईयर है, ठीक है, और ये आपका करंट ईयर है, तो ये आपका प्राइस दे रखा है देखो, तो ये आपका हो जाएगा P0, ये आपके सारे क्या हो जाएंगे P0, और ये आपके क्या हो जाएंगे सारे P1 हो जाएंगे, क्योंकि ये करंट ईयर है। मैं आपको यहाँ इस टेबल से सब कुछ अच्छे समझ में आ जाएगा। देखिए ये सब आपके क्या है, कॉमोडिटीज़ हैं, मतलब कॉमोडिटी का ए का प्राइस 2005 में 150 था, ठीक है, उसको हमने P0 से डिनोट कर दिया, और उसका प्राइस 2015 में जो हमने करंट ईयर का जो प्राइस है जिसे हमने P1 से डिनोट किया है वो 250 हो गया। ऐसे ही फिर कॉमोडिटी बी का आप देखिए 70 था 2005 में, अब 2015 आता है तो 140 हो गया। सी का 200 था 180 हो गया। डी का 55 था 70 हो गया। तो आपको इसके बाद आपको फॉर्मूला याद रखना है। देखिए फॉर्मूला याद रखना है क्या है, समेशन P1 upon summation P0 into 100। अब समेशन P1 क्या है, इन सबको ऐड कर दो आप, है ना, यही तो हमारा करंट ईयर के प्राइसेस हैं, इन सबको ऐड कर दो, आपका आ जाएगा समेशन P1 740, ठीक है। दूसरा आपका क्या है, समेशन P0। देखिए फॉर्मूला क्या था, summation P1 upon summation P0 into 100, ठीक है। ये हमारा कितना है, 740 समेशन P1। ऐसी हम इसका भी प्राइस टोटल ऐड कर देंगे जो कि आएगा हमारा 580, है ना, 580 आएगा। फिर इस फॉर्मूले में रख लीजिए, देखो इन्होंने यहाँ पे कर रखा है, और आपका क्या आ जाएगा आंसर 127.59, ठीक है, 127.59। तो इसका मतलब है कि जो आपका प्राइस कितने इंक्रीज हुआ है, 27.59 से। अब आप बोलोगे सर यहाँ तो 127 है। देखिए हम क्या करते हैं, बेस ईयर को 100 मान के चलते हैं। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि बेस ईयर को हम 100 मानते हैं। जब बेस ईयर्स को 100 मानते हैं तो इसमें से 100 माइनस कर दीजिए आप, ठीक है, क्योंकि 100 तो मानते हैं कि 100 तो प्राइस थे उस कमोडिटी के, 100 से ऊपर होंगे या 100 से कम होंगे, तो ये 100 से ऊपर आया इंडेक्स 127 पॉइंट समथिंग आया है, ठीक है। तो इसका मतलब है 27 जो परसेंट है उसके प्राइस राइज हो गए हैं, 27% जो प्राइस है उसके राइज हो गए हैं करंट जो बेस ईयर से, ठीक है। अब आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर आपका प्राइस इंडेक्स 127.59 है तो इसमें से आपको 100 माइनस करना है, क्योंकि 100 हम क्या मानते हैं, बेस ईयर का प्राइस हम प्राइस इंडेक्स लेके चलते हैं, ठीक है, बेस ईयर का प्राइस इंडेक्स हम 100 लेके चलते हैं, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा चीज़ें, ठीक है। तो हमने देखिए ये पढ़ लिया, ओके, ये सबसे पहले हमने ये कवर कर लिया जो फर्स्ट टॉपिक है हमारा सिंपल एग्रीगेटिव मेथड। इसके अंडर सिंपल आपको क्या करना होता है, इसका करंट ईयर का इसका टोटल करना होता है प्राइसेस का, इसका करना होता है, दोनों को डिवाइड करना होता है और इंटू 100 करते हैं, सिंपल सी बात है। अब आ जाइए सेकंड वाले पे, ठीक है। Second is the simple average of price relative. देखिए एग्रीगेटिव, देखिए यहाँ पे था एग्रीगेटिव, एग्रीगेटिव का मतलब होता है प्लस करना। तो देखिए यहाँ पे हमने सबको प्लस किया था, सबके प्राइसेस को, यहाँ पे प्लस नहीं करेंगे। अभी आपको अभी समझ में आ जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन है आपका, है ना, इसका फॉर्मूला ये है। अभी आपको मैं एक सॉल्व करके समझा दूंगा, यहाँ से एक्सप्लेन कर दूंगा तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अब ये क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, A B C D E F, okay, 6 तरह की कमोडिटीज़ दे रखी हैं जिसका 2005 का और 2014 का प्राइस दे रखा है। अच्छा, 2005 हमारा क्या है, बेस प्राइस है, बेस ईयर है, और ये हमारा क्या है, करंट ईयर या करंट प्राइस है। फाइन, इसको हम शो करेंगे किसके साथ, P0 के साथ, और इसको हम शो करेंगे P1 के साथ। देखिए ओके, ये हमारे कमोडिटीज थी A B C D E F, और ये हमारा 2005 का प्राइस दे रखा है आपको, ठीक है, और 2014 का प्राइस, मतलब कमोडिटी ए का 2005 में 20 प्राइस था और 2014 में कितना था, 25 था, ठीक है। अब उसमें क्या करते थे हम, इसको टोटल ऐड करके करते थे, है ना, इसको एक साथ ऐड कर लिया, इसको एक साथ ऐड कर लिया और दोनों को डिवाइड करके इंटू 100 निकाल दिया। इसमें क्या करेंगे हम, अलग अलग परसेंटेज निकालेंगे, इसकी अलग, मतलब 20/100, इसे not percentage नहीं कहते, इसे प्राइस रिलेटिव बोलते हैं, ठीक है, इसे प्राइस रिलेटिव बोलते हैं, P1 upon P0 into 100, that is called the price relative. तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्राइस रिलेटिव हर किसी का अलग अलग निकालेंगे। इसमें हम इकट्ठा निकालते थे, एग्रीगेटिव मैटर था ना, एग्रीगेट मतलब टोटल, तो इसमें क्या करते हैं हम टोटल करके एक साथ इसका प्राइस रिलेटिव निकाल लेते हैं, लेकिन इसमें हम अलग अलग निकालेंगे। देखो यहाँ पर कमोडिटी ए है, ठीक है, कमोडिटी ए का अलग निकाला, 25 upon 20 divide by 25 divide by 20 into 100, 125 आया, ठीक है। देखिए फिर आपका क्या है, बी क्या है, 24 upon 16 into 100 150 आ गया, 40 upon 40 into 100 into 100 आ गया, 40 divide by 50 into 100 80 आ गया, 20 divide by 10 into 100 200 आ गया, 70 divide by 35 into 100 आपका कितना आ गया, 200 आ गया। तो बेसिकली आपने क्या किया, जो प्राइस रिलेटिव है अलग अलग निकाला, इसका अलग निकाला, इसका बी सी डी सबका अलग निकाला, एफ का अलग निकाला। इसमें क्या था, इसमें दो डिफरेंस क्या था, इसमें क्या करते थे हम एक साथ प्राइस इंडेक्स इसको ऐड करके इसको ऐड करके एक साथ प्राइस इंडेक्स निकाल लेते थे, लेकिन इसमें सबसे अलग अलग का प्राइस इंडेक्स निकालेंगे और उसके बाद उसको ऐड करेंगे। देखिए जो समेशन है ब्रैकेट के बाहर लगा है, सबसे पहले हम इसका प्राइस रिलेटिव निकालेंगे, इन सबका प्राइस रिलेटिव को ऐड कर देंगे 855, उसको हम किससे डिवाइड कर देंगे, उसको हम डिवाइड कर देंगे इसके साथ, ठीक है, उसको हम डिवाइड कर देंगे इसके साथ। तो सिंपल देख लीजिए, अब आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे वही किया इन्होंने, हमने इसका सबसे पहले समेशन पी प्राइस रिलेटिव निकाला, P0 upon P1 into 100, जो हमारा कितना आया that came the 855। 855 को हमने किससे डिवाइड किया, एन के साथ डिवाइड कर दिया, जो कि हमारा आ गया 142.5। अब इसको 100 से माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, 42.5। मतलब आपका 2005 से लेके 2014 में कितने परसेंट प्राइस बढ़े हैं, 42.5% प्राइसेस आपके बढ़ गए हैं। तो आपको फॉर्मूला याद रखना है, 1 upon N summation P1 upon P0 into 100। तो इसमें क्या करते हैं, देखिए इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम अलग अलग निकालते हैं, इसमें हम प्राइस रिलेटिव अलग अलग निकालते हैं और इसमें जो है हम प्राइस रिलेटिव कंबाइंड निकालते हैं। पहले इनका टोटल करेंगे, इसका टोटल करेंगे, फिर डायरेक्टली इस फॉर्मूले में रख देंगे। वेरस इसमें हम अलग अलग इस फॉर्मूले को रखेंगे फिर ऐड करेंगे, ठीक है। अब चीज़ें समझ में आ गई। देखिए हमने क्या कर लिया, अब दो चीज़ें पढ़ ली हमने। सबसे पहले इसमें ये, ठीक है, जिसमें हम एक साथ पढ़ते थे सबको टोटल ऐड करते थे और इसमें अलग अलग करते थे, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे वेटेड मेथड। वेटेड मेथड में सबसे इंपॉर्टेंट आपके तीन यही मेथड है, ठीक है, लेकिन हम पढ़ेंगे दोनों मेथड, ठीक है। चलिए अब आगे चलिए। Okay then we will start. देखिए यहाँ पर कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर यहाँ पे तो 3 ईयर दे रखे हैं, हमें तो दो ही से कंपेयर करना पड़ता है। देखिए साफ साफ लिखा है कि 2000 आपका क्या है, बेस ईयर है, है ना। मतलब एक बार इन दोनों के साथ आपको निकालना है, मतलब एक बार ये तो P0 ही रहेगा हमारा, ओके, ये 2000 ये P0 रहेगा। एक बार इसे P1 मानना, इसके साथ निकालना, फिर दूसरी बार इसे P1 मानना, ठीक है। तो बेसिकली आपको क्या करना है, एक बार इसके साथ निकालना है, ठीक है, जिसमें आपका summation P1 upon summation P0 into 100 है, ठीक है, ओके।
ऐसे करोगे आप। दूसरे केस में क्या करोगे आप, इसे एक बार इसे P1 मानोगे फिर, ठीक है, तो आपके दो आंसर्स आएंगे। एक बार इसके साथ जब सॉल्व करोगे तब आपका ये आएगा, और जब आप एक इसके साथ जब इसे सॉल्व करोगे तब आपका ये आएगा, ठीक है। I hope I am very very clear. चलिए अब आ जाइए वेटेड index number में। अब आ जाइए वेटेड index number में, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट अभी शुरू हुआ है, आप ये समझ लीजिए, ठीक है। अगर ऊपर वाला एक टाइम एक पर्सन आप छोड़ भी देंगे तो ये जरूर कर लीजिएगा आप, ये तीनों में से ही डेफिनेटली 99.9% इसी में से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो सबसे पहला आपका है लेस्पेयर्स मेथड। देखिए वेटेड एवरेज मेथड, ठीक है, उसका जो अंडर आपका सबसे पहला आएगा आपका लेस्पेयर्स मेथड। लेस्पेयर्स मेथड क्या होता है, देखिए ये होता है, देखिए यहाँ पे है P01L, इसका मतलब क्या है, आप क्या कर रहे हैं, प्राइस इंडेक्स फाइंड कर रहे हैं, मतलब comparing to the base year, और किसके मेथड से, लेस्पेयर मेथड से, इसलिए यहाँ पर L लिखा हुआ है, ठीक है। तो जो है आपका summation P1 Q0 upon summation P0 Q0। अब इसमें बोलेंगे सर Q कहाँ से आ गया, देखिए ये है क्या, ये वेटेड एग्रीगेट वेटेड है, इसमें क्या होता है, प्राइस भी आएगा आपका, क्वांटिटी भी आएगी, दोनों चीज़ आएंगे। उसके ऊपर जो मेथड्स पढ़े हमने दोनों पढ़े, जो वो क्या थे, सिंपल थे, है ना, सिंपल एक एग्रीगेटिव था और सिंपल एक प्राइस रिलेटिव था, लेकिन ये क्या है आपका वेटेड है, तो वेटेड में आपका क्वांटिटी भी आती है, प्राइस के साथ साथ एक और चीज़ भी इंक्लूड होती है, ठीक है। यहाँ पे देखो क्वांटिटी भी है, देख रहे हैं ना, प्राइस और क्वांटिटी दोनों है, ओके, प्राइस और क्वांटिटी दोनों चीज़ें दी होती हैं। तो उसके अंडर सबसे पहला फॉर्मूला है आपका लेस्पेयर का। अच्छा, इसको याद करने की एक ट्रिक बताता हूँ, आप ये याद रखिए 10 आपका, सॉरी, आप ये याद रखिए लेस्पेयर को याद रखने के लिए 10 अपॉन 00, 10 अपॉन 00। देखिए अब क्या करिए, आप ऐसे लिख दीजिए 10, इसके आप लिख दीजिए P1, ठीक है, और Q0, फिर नीचे भी क्या लीजिए P0 आपका Q0। मतलब कहने का मतलब है आप सिंपल आप याद रखिए, आपका ये याद रखिए, इसके आगे PQ लिख दीजिए, बस इसके आगे PQ लिख दीजिए, ठीक है। मैं फिर से समझा रहा हूँ, लेस्पेयर का फॉर्मूला याद रखने के लिए क्या याद रखना है आपको, 10 अपॉन 00, इसके P1 के आगे आप P लिख दीजिए, Q0 के आगे आप Q लिख दीजिए, इसके आगे P लिख दीजिए, इसके आगे Q लिख दीजिए। देखिए वही चीज़ है, ठीक है। हमने क्या किया, नंबर ऊपर जो 10 था हमने 10 लिख दिया ऊपर अपॉन 00, इसके आगे P लिख देंगे, इसके आगे Q लिख देंगे, इसके आगे P लिख देंगे और इसके आगे Q लिख देंगे और आगे समेशन लगा देंगे तो हमारा याद हो जाएगा। तो सिंपल आपको लेस्पेयर के लिए याद रखना है 10 अपॉन 00, ठीक है, और PQ PQ add कर देंगे दोनों के आगे और आगे समेशन लगा देंगे, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और इंटू 100 जरूर लगा दीजिएगा। अब इसको एक क्वेश्चन से करेंगे और फिर पाशे का भी पहले समझ लेते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन जो क्वेश्चन आपका ये आएगा उसमें तीनों चीज़ें निकालनी होती है, मतलब तीनों मेथड से आपको लेस्पेयर्स, पाशे और फिशर, तीनों मेथड से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। तो सबसे पहले इसका भी देख लेते हैं। अब जो पाशे कहता है कि प्राइस इंडेक्स इसके अकॉर्डिंग कैसे निकलता है, summation P1 Q1 upon summation P0 Q0। तो इसको कैसे याद रखेंगे आप, 1 1 अपॉन 0 1, ठीक है। अब आपको याद रखेगा 1 1 अपॉन 0 1, ठीक है, 1 1 अपॉन 0, इसके आगे P लगा दीजिए, इसके आगे Q लगा दीजिए, इसके आगे P लगा दीजिए, इसके आगे Q लगा दीजिए और समेशन लगा दीजिए, ठीक है। अगर इसे छोटा सा देखिए ऐसे कर लीजिए, स्मॉल लिख दीजिए इसे, फिर P और Q1, P1 Q1 P0 Q1, ठीक है, क्योंकि हमारा क्या है 1 अपॉन 0 1। तो ये हमारा क्या है आपका पाशे का मेथड। अब आपको बहुत ईजिली ट्रिक समझ में आ गई होगी। अब आ जाइए फिशर का। देखिए फिशर का मेथड आपको बहुत ईजी याद करने का, ये आपका है दोनों का मीन होता है आपका L into P, मतलब लेस्पेयर का मेथड और पाशे का मेथड का जब आप रूट निकाल देते हैं और उसको 100 से मल्टीप्लाई कर देते हैं ना, तब आप क्या होता है वो सिंपल फिशर का मेथड है। तो बेसिकली फिशर का मेथड क्या है, दोनों का मीन है, ज्योमेट्रिक मीन बोलते हैं इसको, है ना। It is a geometric mean of Laspeyres and Paasche. तो आप ध्यान से देखेंगे ना, ये आपका किसका मेथड है, ये मेथड है आपका किसका, लेस्पेयर का, ये मेथड है आपका पाशे का, और इसका जो आप देख रहे हो अंडर रूट कर रखा है, अंडर रूट कर दिया इसका, ठीक है, अंडर रूट कर दिया मतलब ज्योमेट्रिक मीन निकाल दिया। तो बेसिकली जो फिशर का मेथड है आपका, that is a geometric mean of Laspeyres and Paasche, और उसको आप 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए इसको ये लिखा है, देखिए ये आपका लेस्पेयर का है और ये आपका पाशे का मेथड है, ठीक है। अब आपको बहुत अच्छे से याद आ गया होगा और ये सबसे आइडियल मेथड समझा जाता है, ठीक है, ये आइडियल मेथड है। फाइन। अब एक क्वेश्चन से समझते हैं आपको, अब बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। अब ये क्वेश्चन है जिसमें आपको तीनों मेथड अप्लाई करने हैं, मतलब आपको इंडेक्स निकालना है आपको इसका लेस्पेयर से भी, पाशे से भी और फिशर से भी। तो सबसे पहले आपको क्वांटिटी आइटम्स दे रखे हैं या कमोडिटीज दे रखी है A B C D, और आपको प्राइस दे रखा है P0, और देखिए ये बेस ईयर है तो ये जो प्राइस होगा P0 हो जाएगा और ये Q0 हो जाएगा। ये करंट ईयर है तो ये P1 हो जाएगा और ये Q1 हो जाएगा। देख लीजिए आप सीधा क्वेश्चन में देख लीजिए, यही किया उन्होंने, ये इसके कमोडिटी से A B C D E, और ये जो प्राइस लेवल बेस ईयर का जो प्राइस है उसे P0 से शो किया है और बेस ईयर की क्वांटिटी को Q0 से शो किया है। ऐसी करंट ईयर के प्राइस को P1 से शो किया है और करंट ईयर की क्वांटिटी को Q1 से शो किया है। अब देख लीजिए यहाँ पे, अब आपको ये चार चीज़ें निकालनी होती है। अब ये चार चीज़ क्या है, ये चार चीज़ यही चीज़ है जो आपको चाहिए। देखिए लेस्पेयर में ये दो चीज़ हैं, एक तो पहली ऊपर वाली चीज़ क्या निकालनी है, समेशन P1 Q0, तो आपको ये चाहिए, है ना, और नीचे आपको क्या चाहिए P0 Q0, तो आपको ये भी निकालना पड़ेगा, P0 into Q0 multiply करना पड़ेगा। ऐसी पाशे के लिए आपको क्या चाहिए, समेशन P1 Q1 ऊपर चाहिए, तो आपको क्या चाहिए P1 और Q1 चाहिए। ऐसे नीचे क्या चाहिए P0 Q1। तो यही चार चीज़ें इन्होंने यहाँ पर निकाली हैं। देखिए यही चार चीज़ें आपने निकालनी हैं जो आपको मेथड में चाहिए। लेस्पेयर में दो चाहिए, P0 Q1 P0 Q0, और आपको क्या चाहिए पाशे में P1 Q1 P0 Q1, और बाद में इसका समेशन कर देंगे, बाद में सबका टोटल कर देंगे, ठीक है। तो देखो वही चीज़ निकाली P0 Q0 P1 Q1 P0 Q0, P0 Q1, P1 Q0, P1 Q1। ठीक है, अब आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि जो आपको फॉर्मूले में चाहिए वही आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे पूछा गया, वही आपको यहाँ पे निकाल देना है। ठीक है, उसके बाद ये तो आपको पता है, ये जो फिशर का मेथड है ये तो आपका क्या होता है, ज्योमेट्रिक मीन ही होता है इन दोनों का। ठीक है, तो सिंपल आप क्या करेंगे, इस फॉर्मूले इसमें रख देंगे और आपका क्या आ जाएगा, ज्योमेट्रिक मीन आपका क्या आ जाएगा, प्राइस इंडेक्स दोनों का तीनों का आ जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली आपको दो फॉर्मूले याद रखने हैं आपके, लेस्पेयर और पाशे का, और तीसरा आपका अपने आप बन जाएगा, आपको अपने आप याद हो जाएगा, क्योंकि वो जो तीसरा मेथड है इन दोनों का ज्योमेट्रिक मीन ही है। ठीक है, अब आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि P0 क्यों लिया, Q0 क्यों लिया, P1 क्यों लिया, Q1 क्यों लिया, और ये क्यों निकाले। ये आपके चार क्या हैं बेसिकली आपके ये फॉर्मूले में ही पूछे गए हैं, ये चार चीज़ें, ये दो ऊपर वाले और ये दो नीचे वाले, वही चार चीज़ें यहाँ पर ये चीज़ें शो की गई हैं। ठीक है, ओके, चलिए अब ये नेक्स्ट मेथड भी देखिए, एक और क्वेश्चन देख लीजिए, वो भी सेम चीज़ है, वैसे ही हम करेंगे, तीनों मेथड से निकालेंगे। ठीक है, जो बेस ईयर है उसे P0 Q0 मान लेंगे, उसके प्राइस को, बेस ईयर के प्राइस को P0, quantity को Q0, ऐसी करंट ईयर के प्राइस को P1 Q1। ठीक है, चार तरह की क्वांटिटीज़ हैं। फिर हमें मेथड में क्या चाहिए, देखिए मेथड में लेस्पेयर्स के क्या चाहिए होता है, आपको पता है P1 10/00 याद रखिएगा, है ना, यही तो चाहिए हमें, यही चाहिए ना। तो हमें क्या चाहिए, P1 Q0 चाहिए और P0 Q0 चाहिए। तो देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं P1 Q0 होगा, देखिए यहाँ पर है P1 Q0 निकाल रखा है और P0 Q0 और P0 Q0। ऐसी हमें क्या चाहिए, पाशे के लिए क्या चाहिए, P1 Q1 upon summation P0 Q1। तो अभी दोनों चीज़ें देखिए फाइंड होगी, P1 Q1 भी है आपका, P0 Q1, देखिए P0 Q1 भी है, और बाद में इन सबको ऐड कर देंगे और सिंपल उसके फॉर्मूले इसमें रख देंगे, लेस्पेयर्स के, पाशे के, फिशर के, जो कि बहुत सिंपल है, और आप क्या करेंगे, प्राइस इंडेक्स जो है निकाल लेंगे। ठीक है, अब आता है आपका another type, weighted average of price relative. ठीक है, weighted average of price related, इसमें क्या होता है, सिंपल सी बात है, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, summation RW upon summation W, जिसमें आर क्या है आपका, प्राइस रिलेटिव है, आर क्या है, प्राइस रिलेटिव। इसे क्वेश्चन से समझाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इस वाले में और ऊपर वाले में क्या डिफरेंस, इनमें और इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें वेट दे रखा है और इसमें क्या दे रखी थी, क्वांटिटी दे रखी थी। इसमें आपको क्या दे रखा है, आपको वेट दे रखा है और इसका आपके प्राइस दे रखा है। इसमें क्या दे रखा था, क्वांटिटी दे रखी थी और प्राइस दे रखी थी, तो ये डिफरेंस है। तो जहाँ वेट दिया होगा तो आपको इस वाले मेथड से करना है। ठीक है, तो अब इसको कैसे करते हैं, देखो वेरी सिंपल, आपको ये वेट दे रखा है, commodity A B C D, commodity का ए वेट कितना है 30, 2005 में इतना था और 16 में कितना है 25 हो गया। बी में 35 वेट उसका जो प्राइस है 35 के, कोई बी मतलब बी कोई कमोडिटी है, उसका वेट 35 है, उसका प्राइस 2005 में 40 था और आपका जो 16 में भी 40 है। कोई सी कमोडिटी है उसका 10 kg wait है, उसका 2005 में प्राइस ₹2 था और 16 में कितना 4 हो गया। तो बेसिकली हमें डाटा दे रखा है। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना है, देखिए सबसे पहले हमें आर निकालना है, क्योंकि हमारा फॉर्मूला क्या था, summation R W upon summation W, यही फॉर्मूला था, है ना, इंटू 100। ओके, यहाँ बेसिकली यही फॉर्मूला है। देखिए summation R W into W upon, sorry summation R W upon W, ठीक है, summation W, summation R W upon summation W आपका फॉर्मूला है, जिसमें आर क्या है आपका, जो आर है ना वो आर आपका ये है, ये जो आर है ना आर, ये आपका ये है P1 upon P0 into 100। तो सब जैसे हमने पहले ही पढ़ा था फर्स्ट केसेस में, तो वैसे ही करेंगे हम। क्या होता है P1 upon P0, मतलब ये हमारा P1 है, P1 upon P0 25 upon 20, दोनों को डिवाइड करके इंटू 100 कर दो 125 आएगा। फिर 40 divide by 40 into 100 100, 4 divide by 2 into 100 200 आया। तो सबके इसका इन सब का क्या है बेसिकली प्राइस रिलेटिव निकाल देंगे, P0 upon P1 upon P0 into 100, ठीक है, हमारा आर आ जाएगा। फिर आर को हम क्या कर देंगे, W से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए RW इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा ये आएगा, ये हमारा आर था और ये हमारा क्या है W है। इस दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और हमारा ये आ गया। इसके बाद हम इसको टोटल कर देंगे, ठीक है, इसको टोटल कर देंगे क्योंकि हमें समेशन RW चाहिए। हमारा ये आएगा 12450 और इसका समेशन W कर दे, समेशन W हमारा कितना है 100 आया। जब करेंगे तो आपका 142.5 आपका आ गया। क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट टॉपिक बिल्कुल जो फ्रेश टॉपिक है that is consumer price index. ये अपनी बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए ये आपका बेसिकली क्या है, लेस्पेयर का मेथड ही है। इंडिया में कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स लेस्पेयर के मेथड से ही निकाला जाता है, ठीक है। Summation P1 Q0 upon summation P0 Q0। तो ये ध्यान रखिएगा, लेस्पेयर के मेथड से ही हम क्या करते हैं, we are finding out the consumer price index. यहाँ कहीं भी लिखा भी होगा, डेफिनेटली आप कहीं पढ़ सकते हैं, इन्होंने ज़रूर लिखा होगा कहीं पे कि we are finding on the Laspeyres method. देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि जो आपका CPI है वो क्या है, लेस्पेयर का मेथड ही है। तो बेसिकली आपको ये फिर से रिपीट हो गया है आपका लेस्पेयर का मेथड को ही CPI बोली जाती है, ठीक है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स मैंने अच्छे से समझा दिया था। देखिए ये होता है फॉर्मूला, ये गलत है, यहाँ गलत प्रिंटेड है, ये समेशन P0 और Q0 है, ठीक है, ध्यान रखिए ये गलत प्रिंट हो गया यहाँ पे, नई बुक्स में शायद सही होगा। तो आपका लेस्पेयर का मेथड से ही हम क्या करते हैं, जो लेस्पेयर का मेथड ही है उसे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स भी बोला जाता है। तो इंडेक्स यहाँ पे ऐसे कह सकते हैं कि इंडिया में जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स या CPI है वो लेस्पेयर के मेथड से निकाला जाता है, ठीक है। तो सिंपल ये देखिए क्वेश्चन है, मान अब ये फूड है, अब ये देखिए कंज्यूमर फूड भी यूज़ करता है, क्लोथिंग भी यूज़ करता है, फ्यूल भी यूज़ करता है, इलेक्ट्रिसिटी भी यूज़ करता है और बहुत चीज़ें यूज़ करता है। तो उन्होंने उसके यूनिट दे रखा है, फूड का केजी में है, है ना, कि 2005 में कितना 50 करता था यूज़, जो क्वांटिटी है वो 50 kg use करता है वो, ठीक है। और क्लोथिंग क्या है, 8 यूनिट्स करता है या 8 मीटर्स। फ्यूल करता है 2 kilowatts, okay, and electricity 48 आपका जो है यूनिट्स यूज़ करता है, मिसलेनियस जो है 30 kg। तो 2005 में इसका प्राइस दे रखा है इन सब का रुपीज़ 10, 50, ठीक है, और रुपीज़ आपका 12 में इसका प्राइस दे रखा है रुपीज़ 15, रुपीज़ 120। तो बेसिकली आपको क्या दे रखा है, क्वांटिटी दे रखी है और आपके प्राइस दे रखा है, लेकिन आप कंफ्यूज नहीं होगा, आपको सिंपल क्या चाहिए, देखिए P0, ठीक है, और आपका सॉरी P1 Q0 upon P0 Q0, जिसमें आपको क्वांटिटी क्या है, आपको यही है क्वांटिटी, ठीक है, जिसमें Q0 आपका यही है, क्योंकि इसमें Q0 की ज़रूरत होती है। देखिए दोनों केस में आपको Q0 ही चाहिए, Q1 की ज़रूरत ही नहीं है इसमें, तो हम क्या करेंगे, सिर्फ Q0 हमारा दिया ही हुआ है, ठीक है। तो बेसिकली यही चीज़ है, देखिए इसे हमने Q0 मान लिया, जो क्वांटिटी दे रखी है, ये हमारा P0 है, ये P1 है। हमने क्या किया, अब हमें मेथड में देखिए क्या चाहिए, हमें एक तो चाहिए P0 Q0, वो भी ले लिया हमने, और हमें क्या चाहिए P1 Q0, वो भी चाहिए, क्योंकि according to the Laspeyres method है ना, ये दो चीज़ें चाहिए। और देख लीजिए वही चीज़ लेस्पेयर का मेथड इन्होंने अप्लाई कर दिया। फिर आपका 192.1 आएगा, मैंने ऑलरेडी बोला था कि बेस ईयर हम 100 मान के चलते हैं, तो इसे जब 100 से आप माइनस कर देंगे तो उतने परसेंट से बढ़ गया, मतलब अगर इसे 100 से माइनस करेंगे 192.1 को तो आपका 92% अप्रॉक्स आ जाएगा। तो 92% जो है अब वो क्या करता है, ज़्यादा स्पेंड करता है, ठीक है, यहाँ उसका कह सकते हैं उसे ज़्यादा स्पेंड करना पड़ता है पहले से 2005 से। मेरी बात समझ में आ गया आपको, अच्छे से क्लियर हो गई, ठीक है। तो आपका जो लेस्पेयर का मेथड है ना, वही आपका CPI है, ठीक है, ओके। अब अच्छे समझ में आ गया होगा आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी, I hope very very clear, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक है that is very simple, ये 2 मार्क्स के लिए आप याद कर सकते हैं कि what is the measurement of real wages. देखिए रियल वेजेस का आपको फॉर्मूला याद रखना है, money wages upon CPI into 100, money wages upon consumer price index into 100। मतलब जब देखिए रियल वेजेस होती क्या है, रियल वेजेस होती है मतलब जो भी पैसा कमा रहे हैं आप, जो भी सैलरी आपको मिल रही है, जब उसको आप क्या करते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के हिसाब से निकाल देते हैं या उसको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से डिवाइड कर देते हैं और इंटू 100 कर देते हैं, तो हमारा वो रियल वेजेस आ जाती है। So whenever you are finding out your money wages according to the consumer price index, so that is your real wages, ठीक है। नेक्स्ट हमारा होलसेल प्राइस इंडेक्स। देखिए होलसेल प्राइस इंडेक्स भी हमारा लेस्पेयर के मेथड से ही हमारी कंट्री में निकाला जाता है, ठीक है। तो ये हमारा, लेकिन बेसिकली ये क्या करता है, हमारा जो प्रोड्यूसर्स प्राइस है उसको रिफ्लेक्ट करता है, है ना। दो प्राइसेस होते हैं, कंज्यूमर प्राइस होता है, उससे क्या हमारा क्या आता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होता है, और एक जो प्रोड्यूसर्स का प्राइस होता है बेसिकली वो क्या होता है, होलसेल प्राइस इंडेक्स होता है, ठीक है। ये भी हमारा किससे, लेस्पेयर के तरीके से ही निकाला जाता है हमारी कंट्री में, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी है। और दूसरी बात है, इसको वाइडली कहाँ यूज़ किया जाता है, बिजनेस में, इंडस्ट्री में, बैंक्स में, बेसिकली प्रोड्यूसर्स, है ना, प्रोड्यूसर्स इसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। और करंटली कितनी कमोडिटीज़ इसमें इंक्लूड की जाती हैं, 676, देखिए अब चेंज हो गया है, अब 697 है, ठीक है। ये डाटा चेंज हो गया, अब 697 कमोडिटी को यूज़ किया जाता है। और जो उसका बेस ईयर है, हम बेस ईयर मान के चलते हैं ना क्वेश्चंस में, अब वो चेंज हो गया है, अब वो 2011-12 है, ठीक है, अब 2011-12 को बेस ईयर लिया जाता है। मतलब अगर 2020 है, अगर इसका आप क्या निकालेंगे, अगर WPI निकालेंगे तो अगर उसको बेस ईयर आप ये लेके चलेंगे, गवर्नमेंट ने ये सेट कर रखा है। और CPI के केस में भी यही सेट कर रखा है, लेकिन CPI में जो कमोडिटीज़ हैं वो उसका 8 ग्रुप्स में है, 8 ग्रुप्स में अलग अलग कमोडिटीज़ होती हैं। ठीक है, तो I hope I am very very clear, आपको सारा चैप्टर इजीली समझ में आ गया होगा। ठीक है, so if you have doubt you can message me on the Instagram, मैंने आईडी आपको बता दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you so much.